So hey guys welcome back to Rocketry Dreamers YouTube channel. दोस्तों, इस वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं एक स्लाइड्स के बारे में जो डॉक्टर वी नारायण सर ने प्रेजेंट किया था। ओके वेल चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बजट विजिट की बात वो कर रहे थे, सो हम उसको थोड़ा स्किप कर लेते हैं। वेल थर्टी सेवन मतलब वो एक एक्चुअली यूट्यूब पर एक वीडियो थी, लाइव स्ट्रीम थी, तो उस लाइव स्ट्रीम पर एग्जैक्ट थर्टी सेवन मिनट्स पर उन्होंने पी एस एल वी के बारे में बात की थी कि पी एस एल वी के लगभग अब तक साठ प्रक्षेपण, साठ लॉन्च हो चुके हैं और अब तक पी एस एल वी ने लगभग चौंसठ दशमलव पच्चीस टन का पेलोड ऑर्बिट में डाला है। मतलब अब त-, अब तक जो हमारा पी एस एल वी है उसने पै-, उसने पैंसठ टन अंतरिक्ष में डाला है। वैसे चौंसठ दशमलव पच्चीस टन है, लेकिन हम पैंसठ पकड़ते हैं। वेल, आगे जाकर वो बोल रहे हैं कि अ, हमारा जो गगनयान का क्रूड मिशन है, क्रूड फ्लाइट है, उससे पहले हम G one, G two, G X तक ऐसे मतलब, अ, बहुत सारे जो डेमोन्स्ट्रेशन फ्लाइट्स है वो करने वाले हैं विदाउट एनी क्रू। तो वो काफ़ी एक बड़ी बात, मतलब बड़ी बात तो नहीं, वेल, अ, काफ़ी लंबी बात है ये, क्योंकि काफ़ी देर लगेगी हमें ये सब सारी चीज़ें करने के लिए। उसके बाद हमें एक अपडेटेड रेंडर मिला L M E double one double zero का। बेसिकली ये एन जी एल वी सूर्या था, उसका डिज़ाइन कंप्लीट हो चुका है। अभी उसके स्पेसिफिकेशंस दिए गए हैं यहाँ। साइकिल जी जी सी है, थ्रस्ट एक हज़ार एक सौ छियालीस किलो न्यूटन का प्र-, प्रोड्यूस करता है। आई एस पी वैक्यूम में उसकी आई एस पी अगर हम देखें तो तीन सौ बत्तीस सेकंड की है। A R seventeen throttle, throttle ability इसकी साठ से एक सौ दस परसेंट, एक सौ दस प्रतिशत की है। मास की अगर हम बात करें तो एक हज़ार सौ किलोग्राम इसका वज़न है और लगभग बीस बार इसको हम रीयूज़ कर सकते हैं, रीयूजेबल है ये। ओके, सो अगर हम आगे बात करें तो एन जी एल वी सूर्य का रोड मैप, अ, दो हज़ार तैंतीस तक का है। Nine into L M E एक सौ दस, अ, बूस्टर्स के लिए, उसके बाद two into L M E one hundred and ten for upper stage, Surya की, एन जी एल वी सूर्या की। उसके बाद सूर्या बीस टन तक लोअर अर्थ ऑर्बिट में डाल सकता है, नौ टन तक जियो सिंक्रोनस ट्रांसफ़र ऑर्बिट में डाल सकता है और सात टन तक जो टी एल आई है वह डाल सकता है, मतलब ट्रांसलूनर इंजेक्शन तक। उसके बाद अगर हम सूर्या एच की बात करें तो जो सूर्या एच जो है वो तीस टन तक लोअर अर्थ ऑर्बिट में डाल सकता है, बारह टन, टन तक जियो सिंक्रोनस ट्रांसफ़र ऑर्बिट में डाल सकता है और बीस टन तक ट्रांसलूनर इंजेक्शन कर सकता है। ये जो सूर्या एच है ये सॉलिड स्ट्रैप ऑन बूस्टर के साथ आता है।
आगे बढ़ते हुए सूर्या का वेरिएंट है जो अंडर स्टडी है, जो कि सत्तर टन तक लोअर अर्थ ऑर्बिट में डाल सकता है, ऐसी ऐसी उसकी कैपेसिटी है। ओके वेल आगे है बी ए एस या इंडियन Space Station या भारतीय Space Station, जो भी आप इसे कह लो, उसकी कुछ डिटेल्स है। लाइक बेस मॉड्यूल जो है वो 3.8 डायमीटर इंटू 8 मीटर का होगा, जिसका कि वेट जो होगा वो नौ हज़ार एक सौ छियासी किलोग्राम का होगा, जिसका प्रक्षेपण हम एल वी एम थ्री से करने जा रहे हैं। उसके बाद कोर मॉड्यूल होगा, जिसका कि डायमीटर 3.8 मीटर इंटू 9.25 मीटर, जिसका कि जो वजन है वो दस हज़ार शून्य तैंतीस किलोग्राम का होगा, जिसका भी प्रक्षेपण हम एल वी एम थ्री से करने जा रहे हैं। उसके बाद तीसरा जो होगा वो होगा साइंस मॉड्यूल, जो कि 3.8 उसका डायमीटर होगा और लगभग 9.25 इसका 3.8 डायमीटर इंटू थ्री नाइन पॉइंट टू फाइव मीटर इसका लेंथ होगी। और अगर हम उसकी बात करें मास की तो ये लगभग दस हज़ार आठ सौ छियानवे किलोग्राम का है, जिसका कि प्रक्षेपण हम L V M three S C से करने वाले हैं। उसके बाद एस सी मतलब आएगा सेमी क्रायोजेनिक, जो कि हमारा वो एस सी ई टू हंड्रेड के साथ आता है। वेल ऊपर वाला भी हो सक मतलब होगा ये एल वी एम थ्री के साथ। वेल अभी देखना होगा, ये तो एक मैं जस्ट एक्सप्लेन कर रहा हूँ, ये डाटा ऊपर नीचे भी होता है टाइम के अनुसार। अभी जब फाइनल लॉन्च होगा तो देखने वाली बात होगी कैसे क्या होता है। आगे बढ़ते हुए लैब मॉड्यूल है, आगे बढ़ते हुए लैब मॉड्यूल है जो जिसका कि डायमीटर 3.8 मीटर है, 9.25 इसका लेंथ है, दस हज़ार छः सौ छियालीस किलोग्राम इसका वजन है। L V M three S C से इसका भी प्रक्षेपण किया जाएगा। सी बी एम मॉड्यूल पांचवा और लास्ट है, जो कि 3.8 मीटर का उसका डायमीटर है, 9.25 मीटर की इसकी लेंथ है, दस हज़ार नौ सौ उनहत्तर किलोग्राम इसका वजन, मतलब ग्यारह हज़ार इसका वजन है, ग्यारह हज़ार किलोग्राम इसका वजन है, जिसका कि प्रक्षेपण L V M three S C से किया जाना है। वेल, आगे बढ़ते हुए अगर हम इसके की फीचर्स की बात करें तो बावन टन इसका टोटल वजन होगा। डायमेंशंस की बात करें तो 27 मीटर इंटू बीस मीटर इसका डायमेंशंस होगी। क्रू की अगर हम बात करें तो तीन से चार क्रू नॉमिनली रह सकते हैं, सबसे ज़्यादा मैक्सिमम क्रू छः रह सकते हैं शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए। ये एक सर्कुलर ऑर्बिट में होगा, 400 इंटू फोर फिफ्टी किलोमीटर्स का ऑर्बिट में होगा ये, 51.5 डिग्री इसके इंक्लिनेशन के साथ। अगर हम डॉकिंग प्रोविजन की बात करें तो कार्गो और क्रू मॉड्यूल के लिए आई गेस डॉकिंग प्रोविजंस है इस सारे मॉड्यूल्स में। बर्थिंग प्रोविजन की बात करें तो मॉड्यूल नंबर फाइव में होगा, उसके साथ रोबोटिक मैनिपुलेटर्स, फ्री फ्लायर्स और ह्यूमनॉइड है, कपोला व्यू व्यू पोर्ट्स है और एक्स्ट्रा व्हीकल एक्टिविटीज़ भी हैं।
उसके बाद वो टीडीएस के बारे में बात कर रहे थे। टीडीएस जो मिशन है टीडीएस वन वो 2024 के एंड में वो लोग प्लान कर रहे हैं। उसके बाद स्पेडेक्स जो मिशन है वो आने वाले छः महीने में हो जाएगा क्वार्टर फ़र्स्ट में 2025 के। सो ये कुछ उन्होंने शेयर किया था जो मैं आपको बता रहा हूँ ओके वेल यही यही था, एक समरी काइंड ऑफ़ मैंने ली थी और वो आपको एक्सप्लेन कर रहा था ओके आपको कैसा लगा ये जानकर कि इतने सारे चीज़ें अभी भी पेंडिंग है और ऐसे उसके डायमीटर्स या उसका ऐसे कुछ प्रकार की लेंथ वगैरह है? वेल, इसके बारे में आपको क्या लगता है? ज़रा कमेंट में बताना और होपफुली आगे जाकर हम कुछ नए मिशंस भी देखें जैसे कि मंगलयान वगैरह। मंगलयान के लिए काफ़ी देर हो चुकी है मतलब काफ़ी दिनों से हम कितने सालों से रुके हैं। अभी 2024 में 10 साल हो गए। सो गाइस हम यार मैं मुझे मैं तो ईगरली वेट कर रहा हूँ कि भैया मंगलयान आ जाए, उसका हमें लॉन्च दिख जाए। ये लॉन्च छोड़ो यार, उसका बस एक काइंड ऑफ़ मैन्युफैक्चरिंग तो शुरू हो जाए। मैं ईगरली रुका हूँ, वेट कर रहा हूँ उसके लिए। और उसके बाद मैं इस चीज़ के लिए भी रुका हूँ, हमारा वीनस जो शुक्रयान है वो, उसके बाद चंद्रयान तो छोड़ दो शुक्रयान के लिए, लेकिन आने वाला जो चंद्रयान मिशन चंद्रयान चार होने वाला है वो भी काफ़ी एक्साइटिंग होने वाला है, वो एक साइंटिफिक मार्वल होने वाला है। वेल, इसके बारे में आपकी क्या राय है ज़रा कमेंट में बताना। और आपको क्या लगता है ये मिशन कब तक हो सकते हैं, अमूमन कितना टाइम लग सकता है ISRO को? गेस मारो, मैंने तो अभी मारा गेस, मुझे तो ऐसा लगता है कि पच्चीस छब्बीस छब्बीस तक नहीं होगा, अट्ठाईस उनतीस उनतीस तीस तो हो जाएगा। आपको क्या लगता है ज़रा कमेंट में बताना। इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे किसी और एक वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।